चलिए, तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। एक बार क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए और क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करिए, क्योंकि आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी क्या है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है, वीडियो को पॉज करना है और क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करनी है। अगर क्वेश्चन नहीं बनता है कोई बात नहीं, हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। ये क्वेश्चन कहता है कि यदि आप 11 संतरे 10 रुपए की दर से खरीदते हैं और 11 रुपए में 10 की दर से बेचते हैं तो लाभ या हानि प्रतिशत क्या होगा। तो हम यहाँ पर आपको पहले ही बता चुके हैं कि इस टाइप के क्वेश्चन को हम क्या बोलते हैं, क्वांटिटी को बराबर करने वाला क्वेश्चन बोलते हैं। तो हमने यहाँ पर लिखा है इसके नंबर ऑफ क्वांटिटी और यहाँ पर लिखा प्राइस। ओके, अब आप जो है 11 संतरे लेकर आते हैं कि, कितने के हिसाब से, 10 रुपए के हिसाब से, ठीक है। लेकिन आप 10 संतरों को बेच किस हिसाब से रहे, आप जो है वो 11 रुपए के हिसाब से बेच रहे हैं। अब आपको ये बात पता होनी चाहिए कि जितनी आप चीज लेकर आते हैं उतनी ही चीज तो आप बेचेंगे, इसीलिए आपको नंबर ऑफ क्वांटिटी बराबर करनी पड़ेगी। आप कैसे बराबर कर सकते हैं, जब आप यहाँ पर 10 का गुणा कर दोगे तो ये 110 बन जाएगा और इसको 110 बनाने के लिए आपको 11 से गुणा करना पड़ेगा। अगर आपने इधर 10 का गुणा कर दिया तो आपको इधर भी 10 का गुणा करना पड़ेगा, और अगर आपने इधर 11 का गुणा किया था तो आपको इधर भी 11 का गुणा करना पड़ेगा। अब आप कितने का लेकर आए थे, आप 100 रुपए का खरीद कर लेके आए थे, लेकिन आप बेच कितने का रहे हैं, बेच आप 121 रुपए में रहे हैं, तो आप कितने का प्रॉफिट ले रहे हैं, आप डायरेक्टली कह सकते हैं कि सर हमें 21 रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। कोई डाउट? नो डाउट यार, बिल्कुल इजी इजी से क्वेश्चंस आपके पेपर में पूछे जाते हैं। अगला देखो क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कहता है कि सौरभ ने 48,000 में एक वस्तु खरीदी, उसे 12% की हानि पर बेच दिया, उस राशि से उसने एक वस्तु खरीदी और उसे 20% के लाभ पर बेच दिया, तो राशि में कुल लाभ या हानि क्या होगी। ऐसे क्वेश्चन को करने से पहले मैंने आपको एक बात बताई है कि जब भी एक चीज के ऊपर ये सब चीजें प्रॉफिट और लॉस होता है तो उसको क्या बोलते हैं, हम सक्सेसिव बोलते हैं। तो देखिए एक ही चीज के ऊपर पहले 12% की हानि हो रही है फिर 20% का लाभ हो रहा है, तो आप सक्सेसिव से इसका प्रॉफिट या लॉस निकाल सकते हैं या नहीं निकाल सकते हैं? आप कहेंगे बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो आपको फॉर्मूला एक बताया है ए प्लस बी और उसके बाद प्लस ए बी अपॉन हंड्रेड। ये फॉर्मूला आपको रटा होना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। अब यहाँ पर अगर आप वैल्यूज को पुट करोगे तो माइनस का 12 प्लस का 20, ओके, और प्लस माइनस का जब गुणा होता है तो माइनस आता है, और 12 और 20 का गुणा होगा तो कितना आ जाएगा, 240 आ जाएगा, और अपॉन 100। यहां से कितना निकलेगा, यहां से प्लस का 8 निकलेगा और यहां से माइनस का निकलेगा 2.4। ओवरऑल कितना निकल के आएगा, अगर 8 में से 2.4 को माइनस करेंगे तो हमारे पास 5.6 क्या निकलेगा, प्लस का निकलेगा, मतलब 5.6 जो है वो प्रॉफिट हो रहा है। तो सिंपल यार 48,000 का निकालो 5.6, कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा, सिंपल क्वेश्चन बन जाएगा।
ओके, तो अब अगर आप देखें तो इस पॉइंट को अगर आप उड़ाना चाहें तो उड़ा दो और नीचे एक जीरो लगा लो। इन तीन जीरो से आप इन तीन जीरो को उड़ा सकते हैं। तो आपको गुणा कर किसका किसका करना पड़ेगा, अड़तालीस और छप्पन का गुणा करना पड़ेगा। ओके, तो इसको अगर आप गुणा करेंगे तो छः अठे अड़तालीस के बाद आपका कैरी आया दो, छः चौक चौबीस, चौबीस चार अट्ठाईस, सॉरी चार, चार कैरी आया था, अट्ठाईस हो गया, और पनवट चालीस, ठीक है, और पाँच चौकू बीस और बीस आपका चार कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। तो आई थिंक अगर आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो आपका निकल के आ जाएगा छब्बीस अट्ठासी। ओके, चलो बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। आई होप ये क्वेश्चन भी आपको बिल्कुल क्लियर हो गया। चलिए इस क्वेश्चन को पढ़िए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन कहता है कि एक विक्रेता ने एक बैग को बारह परसेंट के लाभ पर बेचा, यदि उसने इसे नौ सौ रुपये अधिक पर बेचा होता तो सत्ताईस परसेंट का लाभ होता, बैग का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा। अब इस टाइप के क्वेश्चन मैं आपको पहले करवा चुका हूं, लेकिन जो बच्चे नए हैं उनको मैं आज सिखा दूं कि इस क्वेश्चन को किस तरीके से किया जाता है। सपोज करो ये आपकी बेस लाइन है, बेस लाइन का मतलब आप सौ परसेंट पे खड़े हुए हैं, ना आपका प्रॉफिट है ना लॉस है। लेकिन सपोज करो आपका पहले क्या हो जाता है, लॉस हो जाता है दस परसेंट, ओके, और फिर आपको प्रॉफिट प्राप्त करना है कितना, तीस परसेंट। तो आप डायरेक्टली क्या करेंगे, दस और तीस को जोड़ देंगे, चालीस परसेंट का डायरेक्टली आप कह सकते हैं कि प्रॉफिट हमें निकालना है जो वैल्यू दे रखी है। लेकिन इस केस में आपको क्या दिया है, इस केस में देखो भाई क्या दिया है, केस को भी बना लो। इस केस में ये दिया है आपका, ये आपका बेस पॉइंट हो गया जहां पर आप सौ परसेंट पे खड़े हैं, ओके, और आपसे बोला गया है कि ये आपकी टाइमलाइन है, सॉरी आपका प्रॉफिट लाइन है। पहले आप जो है यहां पर पहुंचते हैं कितने पर, बारह परसेंट प्रॉफिट पर, लेकिन उसके बाद आपको जाना कहां पर, आपको सत्ताईस परसेंट प्रॉफिट के ऊपर जाना है। तो आपको बारह से सत्ताईस पे जाने के लिए कितना चलना पड़ेगा ऊपर, आपको पंद्रह परसेंट जाना पड़ेगा। जो आपने ये पंद्रह परसेंट बढ़ाया है वही तो आपने नौ सौ रुपए में बढ़ाया है, ये तो आपने परसेंट में बढ़ाया था, ये आपने रुपए में बढ़ाया। तो एक परसेंट का मान कितना हो जाएगा, एक परसेंट का मान आप कहेंगे साठ रुपए हो जाएगा। तो सौ परसेंट का मान कितना हो जाएगा, छह हजार रुपए। तो वही तो हमसे पूछा है, सौ परसेंट जो होता है वो सीपी होता है, तो छह हजार इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है ये क्वेश्चन? बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। चलो अगला क्वेश्चन पढ़ो। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है कि एक व्यक्ति ने उन्नीस हजार पांच सौ में दो वस्तुएं खरीदी, उसने एक को बीस परसेंट की हानि पर और दूसरे को पंद्रह परसेंट के लाभ पर बेच दिया। यदि प्रत्येक वस्तु का विक्रय मूल्य समान है तो लाभ पर बेची गई वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को भी हम रेशियो मेथड से करेंगे। सबसे पहले देखिए बीस परसेंट की क्या हो रही है, हानि हो रही है और पंद्रह परसेंट का लाभ हो रहा है। क्वेश्चन को पढ़ने के बाद आपको ये पता लग जाना चाहिए कि ये चीज एक चीज पे हो रही है या फिर दो चीजों पर हो रही है। ये चीज जो है वो दो चीजों पर हो रही है, तो हम यहाँ पर सक्सेसिव नहीं लगाएंगे, लेकिन यूज करेंगे हम किसका, रेशियो मेथड। तो बीस परसेंट की अगर हानि होती है तो पांच का पांच से चार हो जाएगा, ओके, और 15% का लाभ मतलब कितना होता है आपका, 20 से कितना हो जाता है, 23 हो जाता है। अब बच्चे जो हैं वो 20 से 23 कैसे हुआ ये बात ना पूछें, क्योंकि ये सारी बेसिक चीजें मैं आपको क्लासेस में बता चुका हूं। इतनी बात क्लियर हो गई। अब आपसे क्या क्वेश्चन के अंदर बोला गया, सबसे इंपॉर्टेंट बात क्वेश्चन के अंदर बोला गया है कि आपका जो सेलिंग प्राइस है ना वो सेम है, तो आप सेलिंग प्राइस को सेम करो, इसको 23 से गुणा कर दो और इसको आप 4 से गुणा कर दो। अगर आपने इधर 23 से गुणा किया तो इधर भी आपको 23 से गुणा करना पड़ेगा। जब आप 23 से 5 का गुणा करेंगे तो 23 पंचे 115 बन जाएगा। अगर आपने इधर 4 से गुणा किया तो इधर भी आपको 4 से गुणा करना पड़ेगा, तो ये 80 बन जाएगा। अब ये दो चीजों का रेशियो में प्राइस दे रखा, तो 115 और एक सौ, सॉरी, 115 और 80 कितना हो जाएगा, 195 हो जाएगा। ये 195 दो वस्तुओं के प्राइस का रेशियो दे रखा है और एक्चुअल में दो वस्तुओं का प्राइस 195 दे रखा है, तो आप 195 रेशियो के बराबर 195 100 कर दो, तो एक रेशियो का मान कितना निकल आएगा, एक रेशियो का मान आपका 100 निकल के आ जाएगा। अब आपसे पूछा गया गया है तो लाभ पर बेची गई वस्तु का क्रय मूल्य क्या है, तो लाभ पर आपने कौन सी वस्तु बेची थी, ये वाली वस्तु बेची थी ना लाभ में, इसका रेशियो 80 है तो इसको 80 से गुणा कर दो, 8000 आपका आंसर हो जाएगा, जो कि आपका डी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। आई होप हर एक क्वेश्चन आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो रहा होगा। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 5 कहता है कि आकाश ने नवीन को 10% लाभ पर एक मोटरसाइकिल बेची, नवीन ने इसे 20% लाभ पर विनय को बेच दी, विनय ने इसे 5% हानि पर विशाल को बेच दी, विशाल ने इसे मोटरसाइकिल को बासठ हजार सात सौ रुपए भुगतान किया, तो आकाश के लिए मोटरसाइकिल की कीमत क्या थी। टोटली सक्सेसिव है क्योंकि एक के बाद एक, एक के बाद एक हो रहा है और लास्ट वाले का जो है वो भुगतान बता दिया गया है, तो डायरेक्टली हम सक्सेसिव लगाएंगे। 10% के लाभ का मतलब हो गया 10 से 11, ओके। उसके बाद 20% का लाभ मतलब आपका 5 से 6, उसके बाद बात करेंगे तो 5% हानि मतलब आपका कितना हो जाएगा, 20 से हो जाएगा आपका 19। इतनी बात क्लियर है। अब यहां पर आप कुछ काट सकते हैं, बिल्कुल काट सकते हैं, आप इसको 3 बना सकते हैं और इसको आप 10 बना सकते हैं। तो अगर 10 10 5 का गुणा करेंगे तो हमारे पास निकल के आएगा 500, और अगर इधर गुणा करेंगे तो उन्नीस तीन सत्तावन और सत्तावन का 11 से गुणा करेंगे, अगर सत्तावन का 11 से गुणा करते हैं तो आपके पास आता है सात पाँच सात और सात पाँच बारह का दो, कैरिया एक, पाँच एक छः, छः सौ सत्ताईस आएगा, आ गया। और ये 627 जो है वो किस किसने भुगतान किया, ये किसका है, ये विशाल का है। विशाल ने कितना भुगतान किया था, छह सौ सत्ताईस सौ, यानी छह हजार, सॉरी बासठ हजार सात सौ रुपए भुगतान किया था। तो भाई 627 के बराबर कर दो, 627 बराबर आपका बासठ हजार सात सौ। तो आप कह सकते हैं कि एक रेशियो का मान यहाँ पर भी आपका 100 निकल के आ गया। अब आपसे क्या पूछा गया है, तो आकाश के लिए मोटरसाइकिल की कीमत क्या थी भाई, 5 4 0, राइट आंसर आपका ये हो जाएगा ए।
क्योंकि ये प्राइस किसका है, ये प्राइस जो था ये किसका था, ये आकाश का था, ये किसका था, ये था आपका विशाल का। तो लास्ट फर्स्ट और लास्ट वाला ही तो निकल के आता है, ये जो है वो आकाश का हो जाता है और ये वाला विशाल का हो जाता है, ठीक है। बीच वालों का कोई मायने नहीं रखता, सिर्फ लास्ट सॉरी फर्स्ट और लास्ट वाले का मायने रखता है। क्लियर है? बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। चलो चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को एक बार सॉल्व करने की आप लोग कोशिश करो। ये क्वेश्चन कहता है कि एस सैंतीस हजार आठ सौ मूल्य की एक वस्तु को आठ परसेंट लाभ पर बेचता है, पी इसे क्यू को चार परसेंट हानि पर बेचता है, पी किस मूल्य पर इस वस्तु को बेचेगा? तो सिंपल ये आपका सक्सेसिव है, लेकिन हम रेशियो से नहीं करेंगे इसको, सिंपल आपको कैलकुलेशन से करेंगे क्योंकि वो आपको आसान रहेगा। इंटू पहले इसको जो है वो आठ परसेंट लाभ पर बेचा जाता है, मतलब एक सौ आठ पर बेचा जाता है। फिर इसको जो है वो चार परसेंट हानि पर बेचा जाता है, मतलब नाइन्टी सिक्स पर बेचा जाता है। ठीक है, अब देखो जीरो से जीरो आप काट लो। अगर आप एक सौ आठ और छियानवे का गुणा करोगे तो कैसे करोगे, ये देख लो भाई, एक सौ आठ इंटू नाइन्टी सिक्स का, ये चीज़ें सीख लो। ये सौ से कितना अधिक है, ये सौ से आठ अधिक है, ये सौ से कितना कम, ये चार कम है। तो एक सौ आठ में चार को कम कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा एक सौ चार डबल जीरो और आठ चक्कू बत्तीस, इसमें बत्तीस माइनस कर देंगे क्योंकि प्लस माइनस जब गुणा होता है तो माइनस का आता है। तो यहाँ पर आपका हो गया आठ, यहाँ पर बचा छः, यहाँ पर बचा तीन और यहाँ पर दस, तेरह सॉरी दस तीन सौ अड़सठ। अब हम यहाँ पर गुणा कर लेते हैं, थ्री सेवन एट इंटू दस तीन सौ अड़सठ अपॉन में आपका जो है वो हंड्रेड तो लगा ही हुआ है, कोई दिक्कत? चलो आगे। अब देखो, अब इसको इतनी बड़ी बड़ी संख्याओं को किस तरीके से गुणा करेंगे, ये आपके लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। इसके लिए क्या हम लास्ट के चार डिजिट निकाल सकते हैं? अगर आप चार डिजिट सपोर्ट कर लो, कुछ भी निकालोगे तो उसमें से आपके दो डिजिट तो ये खा जाएगा नीचे वाला जीरो, तो इन दो डिजिट से आप डिसाइड कर सकते हो आंसर क्या होगा। माना कि यहाँ पर दो का जो है वो उन्नीस दे रखा है, लेकिन भाई जब इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन दिया जाता है तो आपको हिंट भी दी जाती है क्वेश्चन को सॉल्व करने की, तो कर लो भाई। अब देखो अगर आपको करना है तो लास्ट का देखो एक चीज अभी आपको नजर आने लगेगी जिससे कि मैं लास्ट डिजिट निकाल सकता हूँ चार। ये देखो क्या आपको नजर आ रहा है, दस हजार प्लस तीन सौ अड़सठ नजर आ रहा है। तो अगर मैं तीन सौ अठहत्तर का तीन सौ अड़सठ से साथ गुणा करूंगा तो मुझे लास्ट के डिजिट मिल जाएंगे, ये बात आप भी समझते हैं। चलिए तो वही काम हम करेंगे, हम करेंगे आपका तीन सौ अठहत्तर का गुणा तीन सौ अड़सठ के साथ, तो अठहत्तर चौंसठ का चार कैरी आया छः, आठ सत्ते छप्पन, छप्पन छः हो गया आपका बासठ, कैरी आया छः, आठ त्रिक चौबीस छः हो जाएगा आपका तीस, छः अट्ठे अड़तालीस, अड़तालीस का आठ कैरी आया चार, छः सत्ते बयालीस, चार छियालीस, कैरी आया चार, छः तीन अठारह, अठारह चार हो जाएगा आपका बाईस।
अब इसका गुणा करेंगे तिरसठ चौबीस, चौबीस का चार कैरी आया दो, तीन सत्ते इक्कीस, इक्कीस दो आपका हो जाता है तेईस, कैरी आया आपका दो, तीन तीन नौ दो ग्यारह। इतनी बात क्लियर है। अब इसे सॉल्व करो, यहाँ से आ गया चार, आठ दो दस का जीरो, छः चार दस, दस एक ग्यारह, कैरी आया एक, तीन तीन छः दो आठ एक नौ। अब चार डिजिट से एक बात कंफर्म होगी कि यहाँ पर आपका ये दो जीरो लगेगा, लास्ट में इक्यानवे आएगा, तो इक्यानवे किस में आ रहा है, इसी में तो आ रहा है, ये आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो थोड़ी सी कैलकुलेशन अगर आपको करनी पड़ेगी तो उसके अंदर बहुत सारी आपको हिंट पता होनी चाहिए कि किस तरीके से क्वेश्चन को आसान बनाया जा सकता है। बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है यदि कोई व्यक्ति तीन सौ बीस रुपए प्रति किलोग्राम की दर से किशमिश खरीदता है और छह रुपए में पच्चीस ग्राम की दर से बेचता है तो उसका लाभ या हानि प्रतिशत क्या होगा। फिर यही क्वांटिटी बराबर करने वाला है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है। यहाँ बोला गया कि आपका एक हजार सौ ग्राम, सॉरी कितने ग्राम है, हाँ एक हजार ग्राम, एक किलो में एक हजार ग्राम होता है, तो एक हजार ग्राम आप कितने का लेकर आ रहे हो, आप तीन सौ बीस रुपए का लेकर आ रहे हो, ओके। लेकिन आपका बेचने की बारी में क्या आ रहा है, बेचने की बारी में आप पच्चीस ग्राम जो है वो कितने का बेच रहे हो, आप छह रुपए का बेच रहे हो। तो मैं कह रहा हूं इनकी क्वांटिटी बराबर कर लो ना भाई, इधर भी आप चालीस का गुणा कर दो, ये एक हजार ग्राम हो जाएगा, इधर भी आप चालीस का गुणा करोगे तो ये ये तो आपका प्राइस बन जाएगा। तो ये कितना प्राइस बन जाएगा, छह चौक चौबीस, दो सौ चालीस रुपए प्राइस बन गया। और तीन सौ बीस रुपए का लेकर आए थे और दो सौ चालीस में बेच रहे हैं तो आपको कितना लॉस हुआ, आप आसानी से निकाल सकते हैं। तीन सौ बीस पे अगर आप एक सौ दो सौ चालीस में बेच रहे हैं, मतलब साठ बीस अस्सी का नुकसान हो रहा है इंटू हंड्रेड। अब आप सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप सॉल्व करेंगे तो ये हो गया चार और आठ एक कम आठ, आठ चौकू बत्तीस, एक बटे चार कितना होता है, आप कह सकते हैं एक बटे चार पच्चीस, लेकिन यहाँ पर हानि हो रही है तो पच्चीस परसेंट की हानि, ये आपका बिल्कुल सही। कोई दिक्कत हुई नहीं। चलो क्वेश्चन नंबर एट पढ़ो। ये क्वेश्चन कहता है यदि एक शिल्पकार एक मेज को तेरह सौ में बेचता है तो उसे पैंतीस परसेंट की हानि होती है, यदि वह इसे तीस परसेंट लाभ पर लाभ प्राप्त करने के लिए वह कितने में बेचेगा। तो यार ये क्वेश्चन बहुत ही इजी क्वेश्चन है। अगर मैं मानूं पैंतीस परसेंट हानि पर बेच रहा है, पैंतीस परसेंट हानि का मतलब हो गया कि वो पैंसठ पे बेच रहा है, पैंसठ परसेंट पर बेच रहा है, पैंसठ परसेंट पे बेच रहा है, लेकिन एक्चुअल प्राइस कितना बेच रहा है वो तेरह सौ, वो तो परसेंट में बेच रहा है, ये रुपये हो गए, ठीक है। लेकिन वो तीस परसेंट का प्रॉफिट चाहिए उसे, तीस परसेंट का प्रॉफिट मतलब एक सौ तीस परसेंट, और वो कितने में बेचेगा एक्स। इतनी बात क्लियर हो गई। आप काट लो भाई, तेरह तेरह पंजे कितना हो जाएगा, तेरह पंजे पैंसठ हो जाएगा, तेरह दहम एक सौ तीस, पांच एक कम पांच, पांच दूनी दस, तो ये कितना हो जाएगा तेरह दूनी छब्बीस, इधर गुणा हो जाएगा तो x बराबर आपका कितना निकल के आ जाएगा छब्बीस सौ निकल के, क्योंकि आपका ए ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। हाँ आसान क्वेश्चन।
चलो क्वेश्चन नंबर नाइन देखो, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये भी आपका सक्सेसिव से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता लग जाएगा। तो क्वेश्चन कहता है दीपक एक लाख साठ हजार की पूंजी के साथ व्यवसाय शुरू करता है, ठीक है, उसे पहले वर्ष दस परसेंट की हानि होती है और वह अपने शेष राशि पर दूसरे वर्ष पाँच परसेंट का जो है वो लाभ अर्जित करता है और फिर इसी पूंजी पर पच्चीस परसेंट का लाभ अर्जित करता है। तो तीन वर्ष में कुल लाभ कितना अर्जित किया? तो यार सिंपल बिल्कुल इजी क्वेश्चन हो गया आपका, क्या बन गया, सक्सेसिव बन गया। पहले वर्ष वो दस परसेंट की हानि लेता है तो दस से वो नौ हो गया था, दूसरे वर्ष पाँच परसेंट का लाभ होता है तो कहने का मतलब बीस से वो कितना हो गया, बीस से इक्कीस हो गया। और तीसरे वर्ष आपका कितना हो गया, पाँच परसेंट, पच्चीस परसेंट लाभ, मतलब चार से पाँच हो गया। अब इसमें कुछ कटने वाला है, काट लो, अगर कुछ कटने वाला है तो आप कह सकते हैं हाँ इसको काट सकते हैं। पाँच से काटूंगा तो आपका हो जाएगा पाँच चक्कू बीस, चार चौकू सोलह दहाम एक सौ साठ, इधर आ गया आपका निवेश, ठीक है। और टोटल प्रॉफिट होने के बाद जब अमाउंट निकली, अमाउंट कितनी निकली, नौ एकम नौ और नौ दूनी अठारह, एक सौ नवासी आपकी अमाउंट बन गई। तो प्रॉफिट आपने इन्वेस्ट किया था एक सौ साठ रेशो, लेकिन आपका बन गया एक सौ नवासी, तो आपने प्रॉफिट कितना कमाया, आप कहेंगे प्रॉफिट मैंने उनतीस रेशो कमाया। तो एक सौ साठ आपका निवेश था, एक सौ साठ के बराबर कर दो आप एक लाख साठ हजार के, क्योंकि वही तो शुरुआती आपका अमाउंट निवेश था। एक रेशो का मान आपके पास निकल के आ जाएगा एक हजार। तो आपका प्रॉफिट कितना है, उनतीस रेशो, तो एक हजार का उनतीस रेशो के साथ जब गुणा होगा तो आपका प्रॉफिट कितना निकल के आ जाएगा, उनतीस हजार निकल के आ जाएगा। कोई दिक्कत? चलो अगला क्वेश्चन देखो। एक वस्तु को एक हज़ार बत्तीस में बेचने पर अर्जित लाभ उसी वस्तु को 648 में बेचने पर हुई हानि के बराबर है। यदि 30 परसेंट लाभ तो वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए? यानी कहने का मतलब यहाँ पर है, एक वस्तु को 1032 में बेचने पर लाभ होता है और एक छह सौ अड़तालीस में बेचने पर हानि होती है। तो यहाँ से हमें पहले सीपी निकालना पड़ेगा। सीपी निकालने के बाद जो सीपी निकलेगा उससे 30 परसेंट हमें बढ़ाकर बेचना है, तो उसका विक्रय मूल्य हमें बताना है। तो ऐसे केस में आपको सबसे पहले एक फॉर्मूला पता होना चाहिए। प्रॉफिट क्या होता है? प्रॉफिट होता है आपका selling price minus cost price. लेकिन वहीं पर जो है लॉस क्या होता है? लॉस होता है सीपी माइनस एसपी। तो भाई वही चीज कर लो, पहले क्या दिया है, पहले आपका लाभ दिया है तो selling price minus cost price. Selling price आपके पास दे रखा है तो आप लिखो एक हजार बत्तीस माइनस कर दो सीपी, क्योंकि सीपी आपको पता नहीं है। ये किसके बराबर है, ये हानि के बराबर है। हानि क्या बोलते हैं, cost price minus selling price. Cost price minus selling price के बारे में आपको पता है सिक्स फोर्टी एट। ओके, सिक्स फोर्टी एट। अब देख लो, अब जब सिक्स फोर्टी एट उधर जाएगा तो कितना बन जाएगा, ये आपका बन जाएगा आठ दो दस, चार तीन सात एक आठ, और ये बन जाएगा आपका सोलह सौ अस्सी बराबर, ये सीपी उधर जाएगा तो ये बन जाएगा टू सीपी, तो हम उसका हाफ कर देंगे तो आपका 840 क्या निकल के आ जाएगा, 840 आपका सीपी निकल के आ जाएगा। अब देखो ये चीज़ आपको इतनी करके बताइए, लेकिन जब आपको अगली बार ऐसा क्वेश्चन मिले, पहले प्रॉफिट है फिर लॉस है, तो इसको जोड़कर आधा कर देना, आपका सीपी निकल के आ जाएगा। तो ये चीज़ जब आप करोगे तो प्रैक्टिस बार बार करोगे तो ये चीज़ें क्लियर होती चली जाएंगी। यहाँ पर अब हमने क्या करना है, 840 के ऊपर 30% प्रॉफिट निकाल के हमें बता देना है। 30% प्रॉफिट निकलने के बाद कितना हो जाएगा, 130, ये दो जीरो से ये दो जीरो काट दो, तेरह चक्कू बावन, बावन का दो कैरी आया पाँच, तेरह अट्ठे एक सौ चार और पाँच वन जीरो नाइन हो जाएगा। तो एक हज़ार बानवे आपको कहाँ पर दिखाई दे रहा है, आई थिंक एक हज़ार बानवे सी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। हो गया राइट आंसर। चलो देखो क्वेश्चन नंबर बारह, एक दर्जी एक थोक व्यापारी से अस्तर के कपड़े खरीदता है और मापने वाले टेप का उपयोग करके उससे बेईमानी करता है, जो सामान्य टेप से पाँच सेंटीमीटर लंबा है, और अलग-अलग कपड़े सिलते समय दर्जी अपने ग्राहक को क्रय मूल्य पर कपड़े देने की पेशकश करता है और सामान्य टेप से पाँच सेंटीमीटर छोटे मापने वाले टेप का उपयोग करता है, तो दर्जी का लाभ क्या है। अब यहाँ पर सिनेरियो समझो क्या है कि जब वो दर्जी साहब जो थे जब लेने गए तो वो एक सौ पाँच सेंटीमीटर वाले से माप रहे थे और जिससे कपड़ा खरीद रहे थे उससे बोला कि भाई ये तो सौ सेंटीमीटर वाला है, ठीक है, लेकिन वो एक सौ पाँच सेंटीमीटर माप रहे थे। लेकिन बेचते टाइम सीन क्या हुआ कि वो बता रहे थे कि मैं जो है वो सौ सेंटीमीटर दे रहा हूं, लेकिन एक्चुअल में वो पचानवे सेंटीमीटर वो दे रहे थे। ये बात सिनेरियो क्लियर हुआ। तो अब इसी सिनेरियो को हम profit loss में कन्वर्ट कर लेते हैं। कैसे कन्वर्ट करेंगे कि अगर वो एक्चुअल में कितना लेकर आ, कितना बता रहे हैं, वो सौ सेंटीमीटर बता रहे हैं, लेकिन वो लेकर कितना आ रहे हैं, वो नाइन्टी फाइव सॉरी एक सौ पाँच लेकर आ रहे हैं, ठीक है। खरीदने पर वो सौ की बजाय वो एक सौ पाँच लेकर आ रहे हैं, लेकिन बेचते टाइम वो एक्चुअल में कितना बेच रहे हैं, वो नाइन्टी फाइव बेच रहे हैं, लेकिन कस्टमर्स को बता रहे हैं कि मैं आपको सौ सेंटीमीटर दे रहा हूँ। यहीं पर तो लफड़ा है, यहीं पर लफड़ा है, तो सौ से सौ कट जाएगा, पंचानवे से आपका प्रॉफिट कितना हो जाएगा, पंचानवे से प्रॉफिट हो जाएगा वन जीरो फाइव। अब यहां पर कर लो, पंचानवे पे दस का प्रॉफिट निकाल लो, तो हंड्रेड। जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये बन जाएगा दो और ये बन जाएगा उन्नीस पंचे पंचानवे दो सौ, है ना। आगे इसे सॉल्व करोगे तो उन्नीस, उन्नीस दहाम एक सौ नब्बे, है ना, तो आपका उन्नीस दहाम एक सौ नब्बे, तो ये दस सही दस बटे उन्नीस आ जाएगा, करेक्ट। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ।
चलो क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है कि एक विक्रेता एक निवेश पर दस परसेंट लाभ अर्जित करता है, लेकिन एक दूसरे निवेश पर उसे दस परसेंट की हानि होती है। यदि दोनों निवेश में दस परसेंट एक बटा एक अनुपात तीन के अनुपात में है तो संयुक्त हानि या लाभ क्या होगा? फिर बिल्कुल सिंपल है, अगर इस पर उसे दस परसेंट का क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है तो प्लस, और इस पर उसे अगर दस परसेंट की हानि हो रही है तो माइनस का तीस हो जाएगा। अब जब इनको माइनस प्लस करेंगे तो माइनस का बीस निकल के आएगा, और डिवाइड बाई कितने हैं, चार हैं, तो चार पंचे बीस, तो माइनस का जो है वो आपका पाँच परसेंट लॉस निकल के आएगा, जो कि आपका सी ऑप्शन है। क्लियर? चलो अगला देखो, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कहता है कि आकाश ने एक पुराना फोन चौंतीस सौ पचास में खरीदा, उसकी मरम्मत पर चार चार सौ पचास रुपए खर्च करने के बाद उसे पाँच हजार सत्तर में बेच दिया, तो उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा? तो यार देखो सिंपल सी बात है, अगर चौंतीस सौ पचास रुपए का खरीदते हो, चार सौ पचास लागत लगाते हो, तो वो उस फोन की कीमत क्या हो जाएगी, वो उनतालीस सौ हो जाएगी। अब उनतालीस सौ कीमत वाले फोन को अगर आप पाँच हजार सत्तर में बेच रहे हो, प्रॉफिट कितना लोगे, कितना लोगे आप लोगे उनतालीस एक चालीस, ग्यारह सौ सत्तर रुपए आप प्रॉफिट लोगे, है ना। तो ग्यारह सौ सत्तर रुपए अगर आप उनतालीस सौ पे प्रॉफिट ले रहे हो तो आप इसका प्रॉफिट परसेंट निकाल लो। अगर आप आगे इसे सॉल्व करोगे तो दो जीरो से दो जीरो उड़ जाएंगे और यहाँ पर आ जाएगा तेरह नवैया एक सौ सत्रह और तेरह तीय उनतालीस, है ना, और तीस तीय नब्बे, तो तीस परसेंट आपका क्लियरली निकल के आ जाएगा। राइट आंसर आपका क्या होगा, राइट आंसर आपका तीस। अगला देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। एक दुकानदार चालीस केजी की कीमत वाली चीनी बयालीस केजी में बेचने का दावा करता है, लेकिन खराब तराजू का उपयोग करके 600 ग्राम के स्थान पर केवल 550 ग्राम चीनी देता है, उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा, दशमलव तक आपको बताना है। अच्छा वही चीज हो गई ना भाई, अगर आप देखो चालीस रुपए की चीज को अगर बयालीस रुपए में बेच रहे हो, उसके बाद आप 600 ग्राम के स्थान पे 550 ग्राम दे रहे हो, मतलब यहाँ पर भी आप प्रॉफिट ले रहे हो। तो यहाँ पर देख लो, अगर इसका रेशियो बनाओगे तो पनवर चालीस सॉरी बीस और इक्कीस हो जाएगा, बीस से इक्कीस मतलब बीस रुपए की चीज इक्कीस रुपए में बेच रहे हो। अगर इसका रेशियो बनाओगे तो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, तो पाँच से ये ग्यारह बन जाएगा और ये बारह बन जाएगा, यानी एक्चुअल में ग्यारह ग्राम दे रहे हो लेकिन आप बता रहे हो बारह ग्राम दे रहा हूँ, तो यहाँ पर भी आप ग्यारह से बारह का प्रॉफिट ले रहे हो, है ना। अब इसको सॉल्व कर लो, अगर इसको सॉल्व करोगे तो देखो इसको बना दो छः और इसको बना दो दस, तो इधर हो गया ग्यारह दहम एक सौ दस और इधर हो गया इक्कीस छक्का एक सौ छब्बीस। प्रॉफिट परसेंट की बात करेंगे तो एक सौ दस के ऊपर कितना प्रॉफिट ले रहे हो, एक सौ दस, सोलह ले रहे हो ना भाई, एक सौ दस, हाँ सोलह पर ले रहे हो प्रॉफिट टू हंड्रेड। तो अगर आप इसे सॉल्व करोगे तो जीरो से जीरो काट दो, बन गया आपका एक सौ साठ बटे ग्यारह।
तो ग्यारह एकम ग्यारह, आप ऐसे मान लो ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह धाम एक सौ साठ, ग्यारह धाम एक सौ साठ हो, ग्यारह, एक मिनट, ग्यारह एकम ग्यारह हो गया, बचा पाँच, ठीक है, और ग्यारह चक्कू चवालीस, फिर बचा आपके पास छः, फिर दशमलव लगाया, जीरो बढ़ाया, तो चौदह से यार एक ही तो आंसर है, क्या ही कंफ्यूजन क्रिएट करना है ना, बिल्कुल सिंपल है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पढ़िए। ये क्वेश्चन कहता है कि यदि किसी पुस्तक का क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का बानवे परसेंट है तो पुस्तक की बिक्री पर लाभ प्रतिशत कितना होगा, दशमलव तक आपको बताना है। तो सबसे पहली बात कही गई है कि बानवे परसेंट, तो सबसे पहले आप बानवे परसेंट लिखो, सारी बात वहीं पर क्लियर हो जाएगी। बानवे परसेंट, बानवे बटे हंड्रेड। अब कहा गया है कि किसी पुस्तक का क्रय मूल्य जो विक्रय मूल्य का, तो का वाला तो है ये सेलिंग प्राइस हो जाएगा, तो सिंपल बात है ये आपका कॉस्ट प्राइस हो जाएगा। तो अगर आप बानवे पे, बानवे के ऊपर कितने का प्रॉफिट ले रहे हो, आठ का प्रॉफिट ले रहे हो, तो आप उसका प्रॉफिट परसेंट बता दो। सिंपल, अगर आप इसे काटोगे तो काटने पर आठ चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, तो ये आपका दो सौ बटे तेईस हो जाएगा, और तेईस अट्ठे एक सौ चौरासी होता है, तो आपका बचा सोलह, दशमलव लगाए एक सौ साठ, और तेईस सत्ते कितना होता है, एक सौ तिरसठ होता है ना, एक मिनट, तेईस सत्ते तीन सत्ते इक्कीस, सात त्रि इक्कीस कैरी है दो, सात दूनी चौदह, दो सोलह, हाँ एक सौ इकसठ होता है। ओके, तो यहाँ पर ज़्यादा हो जाएगा तो हम पॉइंट सिक्स लेंगे, एट पॉइंट सिक्स लेंगे। तो एट पॉइंट सिक्स कहाँ पर आ रहा है, एट पॉइंट सिक्स यहाँ पर आ रहा है। भाई टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे भी लगता है कई बार मैं भूलता हूँ, तो टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको टेबल अच्छे से आते हैं तो आप क्वेश्चंस को और फास्टली कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए। सुख ने बिक्री के लिए कुछ खराब होने वाली वस्तुएं खरीदी, लेकिन उनमें से पंद्रह परसेंट वस्तुएं बेची नहीं जा सकी और खराब हो गई। हालांकि सुख ने बाकी वस्तुओं को उसी कीमत पर बेचने में कामयाब रहा जिसमें उन्हें उन्नीस परसेंट का कुल लाभ कमाने में मदद मिली। प्रत्येक वस्तु के क्रय मूल्य से कितने प्रतिशत अधिक सुख ने प्रत्येक वस्तु को बेचा जो खराब नहीं हुई? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आप लेफ्ट करके आ जाते हो। सिंपल क्वेश्चन कह रहा है कि क्वेश्चन करो, उसके पास सौ वस्तुएं हैं और सौ वस्तुओं का प्राइस भी सौ रुपए है, उसमें से अगर आपकी पंद्रह परसेंट वस्तुएं खराब हो गई और उसके बाद आपके पास कितनी बची, आपके पास पचासी बची। इसे पचासी वस्तुएं ना मारकर पचासी रुपए मान लो, क्योंकि एक रुपए की एक चीज है, तो आप चाहे इसे परसेंट मान लो चाहे रुपए मान लो। इतनी बात क्लियर है। तो सौ रुपए की चीज में अब आपके पास पचासी रुपए की चीज बची है, लेकिन आप सौ रुपए पे प्रॉफिट ओवरऑल, ओवरऑल प्रॉफिट ये बोला उसने, कुल प्रॉफिट जो है वो उन्नीस रुपए कमा, कमा लिया है, किस पर, सौ पर, तो ये एक सौ उन्नीस रुपए की चीज बिकती। अब पचासी रुपए की चीज आपके पास बची थी, लेकिन आपने कुछ बढ़ाकर बेचा, इसलिए आप एक सौ उन्नीस रुपए कमा लिए। तो आपने पचासी परसेंट पर कितना बढ़ाया है, पचासी से आप देख लो पंद्रह, पंद्रह इधर और नौ पॉइंट चौदह, चौबीस, दस, चौंतीस।
चौंतीस पर चौंतीस का प्रॉफिट आपने कमा लिया, तभी तो आप बढ़ाकर कम बेच रहे हैं। तो सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह पंजे पचासी, एक बटा पाँच बीस परसेंट होता है, तो चालीस परसेंट आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला देखो, एक वस्तु को सत्ताईस सौ चौवालीस में बेचा जाता है और विक्रेता बारह परसेंट लाभ अर्जित करता है। वस्तु पर केवल पाँच परसेंट लाभ अर्जित करने के लिए विक्रय मूल्य रुपयों में क्या होना चाहिए? मतलब सत्ताईस सौ चौवालीस में बेचा, बारह परसेंट का लाभ अर्जित करना है और पाँच परसेंट का लाभ अर्जित करता है करने के लिए। ओके, ये क्वेश्चन कह रहा है कि बारह परसेंट लाभ पर बेचने पर, बारह परसेंट लाभ मतलब एक सौ बारह में उसने बेच दिया है ना, और बेचा कितने में एक्चुअल, अगर रुपए की बात करूं तो सत्ताईस सौ चवालीस रुपए में बेचा है, ठीक है। तो अगर हम काटेंगे इसे तो आठ एकम आठ, तीन ग्यारह, आठ से कट जाएगा, आठ एकम आठ, आठ चक्कू बत्तीस, तो चौदह परसेंट बन गया। आगे देखा जाए तो आठ त्रिक चौबीस, चौबीस, आठ चक्कू बत्तीस ज़्यादा हो जाएगा, आठ त्रिक चौबीस तीन, तो आठ चक्कू बत्तीस, आठ त्रिक चौबीस, ठीक है। और अगर इसकी बात करें तो हम इसको काटेंगे सात दूनी चौदह, ठीक है, और सात चक्कू अट्ठाईस, ओके आठ, हाँ सात दूनी चौदह, सात चक्कू अट्ठाईस और सात सत्ते उनचास, इतनी बात क्लियर हो गई। तो हम इससे पचास से गुणा कर देते हैं तो ये सौ परसेंट बन जाएगा। तो पाँच नौ पैंतालीस, पाँच नौ कितना हो गया पैंतालीस, कैरियर चार, पाँच चक्कू बीस, बीस चार चौबीस, तो उसका सीपी कितना निकल के आ गया, सीपी निकल के आ गया चौबीस सौ पचास। अब चौबीस सौ पचास पर पाँच परसेंट का लाभ अर्जित करना है, तो यहाँ पर देखो ट्रिक अब क्या लगेगी। अब अगर मैं इस चौबीस सौ पचास का आपसे दस परसेंट निकालने के लिए बोलूँ तो आप कहेंगे सर दस परसेंट इसका दो सौ पैंतालीस होगा, कितना होगा ना दो, दो सौ पैंतालीस। अच्छा दो सौ पैंतालीस का आधा कितना हो जाएगा, दो सौ पैंतालीस का अगर आप आधा करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो कम दो, दो दूनी चार, ठीक है, और फिर दो दूनी चार पॉइंट वन कितना हो जाएगा, एक सौ बाईस पॉइंट पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो एक सौ बाईस पॉइंट पाँच इसमें जोड़ दो, कितना जोड़ना है, एक सौ बाईस पॉइंट पाँच, one two two point five, यही तो आपका टोटल है। तो पॉइंट फाइव, दो पाँच दो सात, चार एक पाँच दो, कितने में बेचा, पच्चीस सौ बहत्तर पॉइंट पचास रुपये में बेचा। कहाँ गया पच्चीस सौ बहत्तर पॉइंट, क्लियर। चलो अगला देखो, चौंतीस वस्तुओं का विक्रय मूल्य अड़तीस वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत। कहने का मतलब है ये जो चौंतीस वस्तुएं हैं इसका क्या है, ये विक्रय मूल्य है, मतलब सेलिंग प्राइस, ये किसके बराबर है, अड़तीस वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर है। तो अगर हम इसे काट ले तो ये आपका उन्नीस बन जाएगा और ये आपका सत्रह बन जाएगा। तो अगर बात करेंगे कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो क्या बन जाएगा, तो कॉस्ट प्राइस आपका हो जाएगा सत्रह, सेलिंग प्राइस हो जाएगा आपका उन्नीस। सत्रह के ऊपर दो का प्रॉफिट हो रहा है।
हंड्रेड। तो आप डायरेक्टली कह सकते हैं दो सौ बटे सत्रह। सौ बटे सत्रह आपको कहाँ पर नजर आ रहा है, आपको जीरो आना चाहिए, ठीक है। चलो ऐसे काट लो, सत्रह एकम सत्रह, ठीक है, सत्रह धाम एक सौ सत्तर मान लो, है ना, सत्रह धाम एक सौ सत्तर और ग्यारह सत्ते सतहत्तर, हाँ ग्यारह बार जाएगा, सत्रह धाम एक सौ सत्तर और सत्रह कितना हो जाएगा, सत्तासी हो जाएगा। उसके ऊपर जाएंगे तो हम बाहर निकल जाएंगे, तो हमारे पास कितना बचेगा, हमारे पास तेरह बटे सत्रह बचेगा। ये आपका आंसर हो जाएगा ग्यारह सही, ये ए आंसर हो जाएगा। ओके, ऐसे करो ग्यारह सत्रह धाम एक सौ सत्तर और सत्तर कितना हो जाएगा, सत्तर दस अस्सी और सत्तासी, तो एक सौ सत्तासी हो जाएगा। एक सौ सत्तासी में जब हम बारह को गुणा करेंगे तो वो दो सौ से ऊपर चला जाएगा। ओके, चलो चलिए क्वेश्चन नंबर बीस को देखिए। ये क्वेश्चन कहता है कि एक व्यक्ति ने दो हजार रुपये प्रति पेटी की कीमत पर अंगूर की दस पेटियां खरीदी। प्रत्येक पेटी में बीस किलोग्राम अंगूर थे। उन्होंने प्रत्येक पेटी को पच्चीस सौ रुपये प्रति पेटी की दर से बेचा, लेकिन कुल मिलाकर दस किलोग्राम अंगूर खराब हो गए। इसके अलावा उन्होंने परिवहन शुल्क के रूप में एक हजार का भुगतान किया, तो लाभ या हानि क्या होगा। अब देखो, अगर मैं कॉस्ट प्राइस की बात करूं तो दो हजार रुपये पर पेटी खरीदी जाती है, तो दस पेटियों का प्राइस कितना हो जाएगा, दस पेटियों का प्राइस हो जाएगा आपका बीस हजार। अगर मैं सेलिंग प्राइस की बात करूं तो सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, आपकी नौ पेटियां तो पूरी बिकी हैं और एक जो पेटी बची वो आधी बिकी है, क्योंकि दस किलोग्राम खराब होने का मतलब है कि एक पेटी में से आधे खराब हो गए, ठीक है। तो आप बेच कितने में रहे हो, आप पच्चीस सौ में पर पेटी बेच रहे हो, और तो आपकी पूरी नौ पेटियां बिकी हैं, प्लस जो लास्ट वाली पेटी बिकी वो हाफ बिकी है, मतलब पच्चीस सौ का आधा बारह सौ पचास रुपए की बिकी है। ओके, तो पच्चीस नवा दो सौ पच्चीस डबल जीरो और इसमें जोड़ दो आप बारह सौ पचास रुपये, तो आपका कितना हो जाएगा, जीरो फाइव पाँच दो सात दो एक तीन और दो, ये दो हजार बीस हजार है, लेकिन इसमें एक हजार रुपये का जो है वो क्या लग रहा है, भाड़ा लग रहा है, तो ये इक्कीस हजार टोटल हो गया। इक्कीस हजार की कॉस्ट प्राइस है और तेईस हजार सात सौ पचास रुपये में बेच रहे हो, तो इसका डिफरेंस कितना हो गया, इक्कीस से तेईस माइनस करोगे तो आपका दो हजार सात सौ पचास रुपये आपका प्रॉफिट निकल के आ जाएगा। आसान क्वेश्चन है। तो आज की क्लास में हम इतने ही क्वेश्चन रखते हैं, ठीक है। आगे के जो बीस क्वेश्चन है वो मैं आपको जो है वो अगली क्लास में करवा दूंगा। टोटल आपके पेपर में चालीस क्वेश्चन है, तो हम बीस क्वेश्चन आज हमने कंप्लीट कर लिए, बचे हुए क्वेश्चंस को हम अगली क्लास में करेंगे। ओके, तो मिलते हैं अगली क्लास के अंदर।